नमस्कार दोस्तों, Main Madhya Pradesh Bol Raha Hoon. कल आपने मध्य प्रदेश के बनने की कहानी सुनी। आज सुनिए इलाहाबाद के नेता काटजू कैसे बने मध्य प्रदेश के सीएम। शब्द है माखनलाल चतुर्वेदी विश्वविद्यालय के पूर्व कुलपति दीपक तिवारी के। अभी मुझे राज्य बने कुल तीन महीने ही हुए थे कि मेरे पहले मुख्यमंत्री रविशंकर शुक्ल का निधन हो गया। पंडित शुक्ल 31 दिसंबर 1956 की रात को कांग्रेस के बड़े नेताओं से मुलाकात के बाद दिल्ली में जबलपुर के सांसद सेठ गोविंदास के घर पर ठहरे थे। आजकल इस सड़क का नाम पंडित शुक्ल लेन है। कहते हैं कि शुक्ल तब कांग्रेस के इंदौर में प्रस्तावित अधिवेशन के विषय में हाईकमान से बात करने गए थे, लेकिन उनसे दबी जुबान में कहा गया कि पार्टी ये अधिवेशन नए मुख्यमंत्री के नेतृत्व में करना चाहती है और उन्हें राज्यपाल बनाकर भेजना चाहती है। ये बात कितनी सच थी, इसकी पुष्टि तो आज तक नहीं हुई, लेकिन उस रात अचानक उनका निधन हो गया। अचानक उत्पन्न हुई इस परिस्थिति से निपटने के लिए न तो कांग्रेस हाईकमान के पास कोई प्लान था, न ही राज्य के नेताओं के पास। अलबत्ता मुख्यमंत्री का पद खाली होते ही कई नेताओं के मन में लड्डू फूटने लगे। जो नाम सामने आए उनमें सबसे आगे विदिशा के तखतमल जैन, जबलपुर के सेठ गोविंदास और विंध्य के शंभुनाथ शुक्ल थे। जैन पुराने मध्य भारत के मुख्यमंत्री रहे थे और शुक्ल विंध्य प्रदेश के। सेठ सबसे वरिष्ठ कांग्रेसी और जबलपुर से सांसद थे। नेताओं का आपसी संघर्ष इतना बढ़ा कि प्रदेश नौ दिनों तक बिना मुख्यमंत्री के रहा। अंततः 9 जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन को खंडवा के विधायक और शुक्ल सरकार के मंत्री भगवंत राव मंडलोई की लॉटरी खुली। मंडलोई को तब मुख्यमंत्री के तौर पर भोपाल नवाब के बनाए सचिवालय में बैठने का सुख मात्र 22 दिन ही मिला। वे कार्यवाहक मुख्यमंत्री थे। मुख्यमंत्री कार्यालय वाला भवन आजकल पुराना सचिवालय कहलाता है, वही स्थान जहां आज भोपाल कलेक्टर कार्यालय है। 31 जनवरी को मंडलोई ने अपना त्याग पत्र जब राज्यपाल को सौंपा, तब तक बैरागढ़ हवाई अड्डे पर दिल्ली से वायुसेना का एक जहाज लैंड कर चुका था। उस जहाज से जब देश के रक्षा मंत्री Dr. Kailash Nath काटजू भोपाल की जमीन पर उतरे तो उन्हें तो लोग पहचानते थे, लेकिन वे भोपाल में किसी को नहीं जानते थे। हुआ ये कि जब प्रदेश के नेता मुख्यमंत्री कौन बनेगा इसके लिए कुछ ज्यादा ही लड़ने लगे और मतभेद सीमाएं लांघ गए, तो प्रधानमंत्री पंडित नेहरू ने अपने मित्र और कैबिनेट सहयोगी डॉक्टर काटजू को प्रदेश संभालने के लिए भेज दिया। महाकौशल विंध्य और मध्य भारत की लड़ाई में बाहरी का भला हो गया। काटजू इलाहाबाद के प्रसिद्ध वकील थे और देश के रक्षा और गृह मंत्री बनने के पहले इलाहाबाद के मेयर और उत्तर प्रदेश सरकार के मंत्री रह चुके थे। प्रसिद्ध लाल किला ट्रायल में वे नेहरू के साथ सुभाष चंद्र बोस की इंडियन नेशनल आर्मी का केस लड़ चुके थे। देश की कैबिनेट में उस समय नेहरू के साथियों में वे सबसे वरिष्ठ थे और उन्हें जवाहर कहकर ही संबोधित करते थे। कहते हैं कि पंडित नेहरू ने उनसे मुक्ति पाने के लिए उन्हें भोपाल भेजा था।
सत्तर बरस के काटजू का मध्य प्रदेश कनेक्शन केवल इतना था कि वे जावरा में पैदा हुए थे। कश्मीरी मूल के उनके पिताजी जावरा स्टेट में नवाब के दीवान थे। उनकी पढ़ाई और पूरा राजनीतिक करियर इलाहाबाद से जुड़ा था। हालाँकि उन्नीस सौ बावन में वे मंदसौर से सांसद बने। हाल के दिनों के चर्चित जस्टिस मार्कंडेय काटजू उनके प्रपोत्र हैं। शपथ लेने के बाद काटजू ने सबसे पहले अपनी संपत्ति और कमाई का ब्यौरा प्रदेश की जनता के सामने रखा। उस जमाने में उन्होंने अपने बैंक बैलेंस तक को सार्वजनिक किया। तब चुनाव में एफिडेविट पर अपनी संपत्ति बताने का कानून नहीं था। इसके बाद जब मुख्यमंत्री सचिवालय के अधिकारियों, कर्मचारियों के चुनने की बारी आई तो उन्होंने पुराने स्टाफ को यथावत ये कहते हुए रखा कि मेरा यहाँ कोई नहीं, मैं ही सबका हूँ। उनके आते ही अगले 25 दिनों में विधानसभा चुनाव हुए, जिसमें वे जावरा से विधायक चुन लिए गए। कांग्रेस को आसान बहुमत मिल गया। चंबल नदी का गांधी सागर डैम बनवाने में उन्होंने गंभीर रुचि ली। बाद में तनाव के चलते काटजू को कुछ कम सुनाई देने लगा। उनके शासन से ज्यादा उनके कम सुनने के किस्से ज्यादा लोकप्रिय हुए। दिन रात मेहनत करने के बावजूद उन्हें यहाँ के कांग्रेस नेताओं ने अपना ही नहीं माना। इलाहाबाद का होने और प्रदेश को न समझने का बदला आखिर यहाँ के नेताओं ने पाँच साल बाद ले ही लिया। स्थानीय नेताओं ने काटजू से कैसे बदला लिया, सुनिए कल तीसरे भाग में।